श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। देखिए, कल 12 अगस्त को सावन मास के पवित्र महीने की पूर्णिमा तिथि है और सावन का अंतिम दिन है, आखिरी दिन है और आपको भगवान शिव के मंदिर से कुछ विशेष चीज लेकर के आनी है। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुनकर के समझाने का पूरा प्रयास करूंगा। देखिए, धनिष्ठा नक्षत्र भी है और सौभाग्य योग भी है। देखिए, आपको क्या करना है, जैसे आप शिव मंदिर में जाएंगे, आप शिव मंदिर में एक लोटा जल चढ़ाते हैं या दो लोटा जल चढ़ाते हैं या इत्र वाला जल चढ़ाते हैं या किसी भी प्रकार से भगवान शिव का अभिषेक आप करते हैं, तो आप एक चीज़ ध्यान रखना कि आप जैसे ही अभिषेक करेंगे तो जलाधारी के वहाँ से जो जल निकलेगा आपके अभिषेक का, वहाँ पर एक कटोरी लगा दें और थोड़ा सा जल आपको लेकर के आ जाना है। ध्यान रखें, आज सावन का अंतिम दिन है। देखिए, इस जल को आप घर पर लेकर के आएँ और आपके घर में जहाँ पर भी आपको ऐसा लगता हो कि यहाँ पे आपको अच्छा नहीं लगता हो, यानी कि ऐसे कोने होते हैं ना घर में कि इस कमरे में हमको जाना अच्छा नहीं लगता या, या इस कोने में जाना अच्छा नहीं लगता, तो वहाँ पर आपको इसका छिड़काव करना है, क्योंकि वहाँ पर नकारात्मक शक्तियाँ जो हैं वो सबसे ज़्यादा होती है। मुख्य द्वार पर छिड़काव करें। अब आप क्या करेंगे, थोड़ा सा जल आप बचा करके रखें। पूर्णिमा के दिन आपको, यानी कि रात्रि में सूर्यास्त के बाद आपको क्या करना है, उसके अंदर एक चुटकी हल्दी डाल देना है और उसके बाद आप आपकी अनामिका उंगली, सीधे हाथ की चीठी उंगली के पास वाली जो उंगली है वो अनामिका उंगली होती है, और उस अनामिका उंगली से भगवान शिव के पवित्र जल से, हल्दी से आपको आपके घर के मुख्य द्वार पर स्वास्तिक बनाना है पहला। दूसरा स्वास्तिक आप जहाँ पर मटका रखते हैं वहाँ पर बनाएंगे और तीसरा स्वास्तिक आप आपके घर के मंदिर में बनाएंगे। देखिए, भगवान शिव के जल से ही आपको स्वास्तिक बनाना है। देखिए, पूर्णिमा का दिन है तो आपको स्वास्तिक बनाते समय ओम महालक्ष्मी नमः या माता रानी का जो भी आपको मंत्र आता है वो आप जप सकते हैं। तो इस प्रकार से आपको क्रिया करनी है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।